Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे झारखंड शिक्षक भर्ती 2023 के बारे में। थोड़ा सा इस भर्ती के बारे में आपको बता दे रहा हूँ। इसका जो नोटिफिकेशन है डियर, अगस्त 2023 में आता है। अब इसमें देखिए, सीटेट वालों को जो है वैलिड नहीं किया जाता है, केवल जिनका जेटेट क्लियर है उनको ही केवल लिया जाता था। अब झारखंड में क्या हुआ, आठ साल से जेटेट हुआ ही नहीं, तो इसका मामला गया झारखंड हाईकोर्ट में। अब हाईकोर्ट का कल फैसला ये आता है कि जो बच्चे जैसे सीटेट क्वालिफाई किए हैं, स्टेट टेट किसी भी राज्य से हैं, आप उस राज्य का जो है टेट क्वालिफाई किए हैं, तो आप इस भर्ती के लिए जो है एलिजिबल हैं। तो चलिए संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सहायक आचार्य परीक्षा में जो है सीटेट पास को भी मौका। यहाँ पे देखेंगे आप लोग झारखंड में जो है छब्बीस हज़ार एक पदों पर जो है सहायक आचार्य की होने वाली नियुक्ति परीक्षा में जो है सीटेट व पड़ोसी राज्यों से टेट पास करने वाले भी शामिल होंगे। झारखंड हाईकोर्ट ने जो है इसकी अनुमति बुधवार को दी है। कल इसका फैसला आ गया है। अगर आप जो है सीटेट क्वालिफाई किए हैं पीआरटी के लिए, अगर आपका पीआरटी में क्वालिफाई है तो आप जो है पीआरटी की वैकेंसी देख सकते हैं। बीएड वाले हैं तो आप जो है टीजीटी की वैकेंसी इसमें देख पाएंगे अगर आपका पेपर टू क्वालिफाई है। ओके, किसी भी स्टेट से हैं उसे स्टेट का अगर आपका टेट क्वालिफाई है या तो सी टेट क्वालिफाई है, जे टेट क्वालिफाई है तो और भी बढ़िया है। ठीक है, तो आप एलिजिबल हैं इस भर्ती के लिए। अभी मैं बताऊंगा जो फॉर्म का विंडोज़ वगैरह है कब तक जो है खुलेगा। यहाँ पे देखेंगे आप लोग, चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की जो है अदालत ने जो है फैसला सुनाते हुए कहा कि यदि ऐसे अभ्यर्थियों की नियुक्ति हो जाती है तो उन्हें तीन साल में प्रथम प्रयास में ही जो है जेटेट पास करना होगा। देखिए, अगर आपका जो है इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो आपको जो है तीन साल के अंदर आपको जो है जेटेट यानी कि वहाँ का जो है टेट आपको क्वालिफाई करना होगा। ओके, प्रथम प्रयास में। यदि झारखंड सरकार तीन साल में जेटेट का आयोजन नहीं करती है तो अभ्यर्थियों पर यह शर्त लागू नहीं होगी। अगर जेटेट का नोटिफिकेशन आता ही नहीं है गवर्नमेंट के द्वारा तो ये जो है कंडीशन नहीं लागू होगी। ओके, यहाँ पे देखेंगे आप लोग, परीक्षा की तैयारी के लिए जो है तीन माह का समय देने का जो है निर्देश भी हाईकोर्ट ने दिया है। साथ ही झारखंड सरकार को जो है हर साल यहाँ पे देखेंगे जेटेट का आयोजन करने को कहा है। झारखंड सीटेट उत्तीर्ण छात्र संघ ने जो है हाईकोर्ट में जो है याचिका दायर की थी। याचिका में कहा गया था कि झारखंड सरकार ने जो है वर्ष 2016 के बाद टेट का आयोजन नहीं किया है, लेकिन राज्य में परीक्षा शुरू हो गई है और इसके लिए आवेदन मंगाए जा रहे हैं। देखिए, अब ये वैकेंसी जो है कैंसिल हो गई थी। अब इसका जो फॉर्म का विंडो है फिर से ओपन किया जाएगा। अभी इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है, बट यहाँ पे एग्जाम के बारे में बताया गया है कि तीन महीने का समय दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा 12 से 31 जनवरी तक होगी, शेड्यूल जारी हो गया। सहायक आचार्य की नियुक्ति के लिए जो है झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 12 से 31 जनवरी दो हज़ार 24 तक होगी। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने जो है परीक्षा का शेड्यूल बुधवार को जारी कर दिया गया है। अभी देखिए इसका फॉर्म का विंडो जो है फिर से ओपन किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे पोस्ट वगैरह देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इतनी पोस्ट है टोटल, और यहाँ पे सारी की सारी पोस्ट आप लोग देख सकते हैं। तो बीएड डीएलएड हैं तो आप लोगों के लिए जो है गुड न्यूज़ है। सीटेट क्वालिफाई किए हैं तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। टेट क्वालिफाई किए हैं तो बहुत बढ़िया सुनहरा अवसर है। देखिए भारत के किसी भी स्टेट से हैं तो आप जो है इसमें आवेदन कर पाएंगे। ओके, तो आपको जो है जल्दी से जल्दी फॉर्म भरना चाहिए जैसे ही इसका जो है फॉर्म स्टार्ट होता है। ठीक है, अगर आप सीटेट जो है क्वालिफाई हैं या स्टेट क्वालिफाई हैं तो ओके, फिर बाद में नियुक्ति हो जाने के बाद आपको जो है जेटेट क्वालिफाई करना होगा वहाँ प्रथम प्रयास में तीन साल के अंदर। ओके, तो यही थी अपडेट। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी झारखंड शिक्षक भर्ती की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले सबसे ऑथेंटिक अपडेट आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thank you so much, thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.